आप सभी का आपके ही channel all is well ANSHESHWALLAH पे मोस्ट welcome है। You are the most welcome on your own platform of calculus all is well ANSHESHWALLAH. आप और हम दोनों साथ में मिलकर integration को एक कदम और आगे बढ़ाने वाले हैं। आज हम लोग integration साइन की पावर 4x का integration करेंगे। ओके, तो देखिए, जब इस क्वेश्चन को पहली बार देखें, ठीक है, तो दिमाग में ये कहना चाहिए कि मैं विदाउट हेल्प इसको अपने आप कैसे ट्राई कर सकता हूँ। मतलब क्या मैं करूँ कि मैंने जितनी तक अभी तक की जो मैथमेटिक्स पढ़ी है, integration जितना भी पढ़ा है, मैं उसको कैसे क्या यूटिलाइज करके मैं इस integration क्वेश्चन को क्लियर कर दूँ, ठीक है, अपना बना लूँ। तो देखिए, साइन पावर 4x है, तो आप लोग कुछ सोच रहे होंगे यहाँ पे इस पे स्क्वायर लगा दें और उसके ऊपर भी स्क्वायर लगा दें। हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं। तो यही हम भी करने वाले हैं, यानी कि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स, इतना तो दिमाग लगा सकते हैं। चलिए इतना लगा दिए। अब हम लोगों ने सीखा है साइन स्क्वायर एक्स का integration करना। साइन स्क्वायर एक्स का integration करना हम लोगों ने सीखा है। इसको कॉस वाली आइडेंटिटी से लगा के कॉस में चेंज कर लेते थे, उसका integration कर देते थे। यानी कि क्या पता है हमें इसका 1 माइनस कॉस 2x upon 2 होता है साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू। जी हाँ, तो वही चीज हम यहाँ पे करेंगे। Is it okay? तो इस चीज को इरेज करते हैं, हमें पता चल गया इसको हम कैसे लिख सकते हैं। यानी कि ये लिखा जा सकता है 1 माइनस कॉस 2x upon 2 का होल स्क्वायर। ठीक, अब सुनो, इतना हो गया। अब ये चीज देखिए, अब आप समझ नहीं पा रहे होंगे साइन स्क्वायर से ये कैसे आ गया। इधर देखिए, cos 2 theta की आइडेंटिटी आपने पढ़ी होगी, cos 2x की क्या हो जाती है, दो आइडेंटिटी होती है, एक cos के टर्म में होती है, एक साइन के टर्म में। हम साइन वाले के टर्म में लेके चलेंगे क्योंकि हमें साइन चाहिए, तो 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर एक्स हो जाता है, आइडेंटिटी है। ठीक, यहाँ से साइन स्क्वायर की वैल्यू इधर इसको ले आएंगे और इसको इधर भेज देंगे, और ये जो 2 है इधर आके डिवाइड में आ जाएगा, तो यही बन जाएगा, आके बन जाएगा। तो ठीक, यहाँ से हमें इतना पता चल गया, इतना हो जाएगा। अब बेसिक सा रूल लगेगा यहाँ पे, क्या, इसका स्क्वायरिंग कर देंगे, मतलब इसका स्क्वायर खोल देंगे, तो ऊपर वाले का स्क्वायर हो जाएगा ए स्क्वायर मतलब 1 प्लस बी स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर यानी कि cos square 2x minus 2ab यानी कि 2 cos 2x upon का स्क्वायर यानी कि होल में 4 आ जाएगा। ठीक, इतने में कोई दिक्कत नहीं ना, स्क्वायर खोल दिया। अब देखो, अब क्या किया जा सकता है, इसका integration हम लोग कर सकते हैं, सेपरेट कर दें इन टर्म को, इसको सेपरेट करेंगे, इसको सेपरेट करेंगे, तो इसका कर सकते हैं और इसका कर सकते हैं, ठीक, क्योंकि कॉस है ना, लेकिन कॉस स्क्वायर एक्स का नहीं किया जाता, कॉस स्क्वायर 2x का नहीं किया जा सकता, तो इसको भी हमें चेंज करना पड़ेगा कॉस वाली आइडेंटिटी से यूज करके। तो हम 4 को सेपरेट करते हैं, यानी कि अब हम देखो अगर हमने 1/4 कॉमन ले लिया तो क्या बचा, 1 minus 2 cos 2x plus cos square 2x बचा, इतना बचा। integration करेंगे, इसका कर सकते हैं, इसका कर सकते हैं, इसका भी नहीं कर सकते, यानी कि इसको फर्दर चेंज करना होगा, हमें चेंज करना होगा, साइन में बनाएंगे, मतलब cos 2 theta की आइडेंटिटी लगाएंगे, मतलब cos 2x की आइडेंटिटी लगाएंगे, इसको चेंज कर लेंगे, इस फॉर्म में चेंज करते हैं तो ये 1 प्लस cos 2x upon 2 आ जाता है, यही चीज़, तो यही चीज़ हम लिखते हैं यहाँ पे, यानी कि 1/4 कॉमन ऐसे लिखा रहने दिया, 1 माइनस 2 cos 2x plus इसको चेंज करके क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा समझे, ये आ जाएगा यहाँ पे बस 1 प्लस cos 4x आ जाएगा अपॉन 2, ये आ जाएगा। अब ये नहीं समझ आएगा यहाँ से ये कैसे आ गया, ये ऐसे आ जाएगा, सुनो कैसे आएगा कि cos 2 theta की आइडेंटिटी लगाओ, cos 2x की 2, ये पूरा x हो जाएगा, यानी कि क्या हो जाएगा 2 cos square theta, theta यहाँ पे हमारा 2x चल रहा है तो 2x लिखा, 2 cos square theta minus 1, ठीक, ये हो गया। अब हमें क्या चाहिए, ये वैल्यू चाहिए, यानी कि आ जाएगा 1 प्लस cos 2 bracket में 2x upon में 2 आ जाएगा, equal to cos square 2x की वैल्यू हमारी ये आ जाएगी, ठीक आ जाएगी ना। तो वही मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे cos square 2x की वैल्यू क्या लिखेंगे, ये वैल्यू लिखेंगे, यानी कि 1 प्लस cos 2x की जगह पे क्या आ जाएगा, 4x आ जाएगा, 2 2 या 4 हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4x upon में 2 आ जाएगा। बोलो इतने में कोई दिक्कत? हाँ इतने में कोई दिक्कत नहीं ना। यहाँ से हम लोगों ने वैल्यू उसकी उठा के बस वहां पे रख दी जाएगी, ठीक है, इतना हो गया। उसके बाद में क्या करेंगे, हाँ तो देखिए हम लोगों का इतना क्वेश्चन हो गया, ठीक। अब क्या करेंगे, अब बुद्धि लगाई थोड़ा जरा, क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, 1 माइनस 2 cos 2x लिखा रहने दीजिए ऐसे ही, और ये अपॉन में आ जाएगा 1/2 प्लस cos 4x upon 2 आ गया। नंबर नंबर वालों को पास में लिख दीजिए, मतलब 1 और 1/2 प्लस होके कितना आ जाएगा, 3/2 आ जाएगा, 3/2 माइनस 2 cos 2x plus cos 4x upon 2। अब देखिए क्या करेंगे, आप कर दीजिए इंटीग्रेट। चलिए इंटीग्रेट करने से पहले दो हमें कॉमन दिख रहा है, दो कॉमन ले लेते हैं। यहाँ दो कॉमन है, यहाँ भी दो है डिवाइड में, यहाँ दो डिवाइड में नहीं है तो डिवाइड में दो कर देते हैं नीचे, और दो ऊपर दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक, इतना हो गया। तो दो ले लो कॉमन, यानी कि हो जाएगा 1/8 आ जाएगा, यानी कि 3 माइनस 4 cos 2x plus cos 4x इतना हो गया। अब integration कर दीजिए, यानी कि इसका integration, इसका integration और इसका integration. तो 1/8 इसका integration हो जाएगा 3x आ जाएगा, -4 कॉस का integration क्या होता है साइन हो जाएगा, तो साइन 2x आ जाएगा, और 2 क्या आ जाएगा डिवाइड में, ये जो 2 लिखा है कांस्टेंट का आते हैं डिवाइड में आ जाएगा, प्लस कॉस का integration sin 4x upon में 4 आ जाएगा, ये हो गया integration. प्लस सी तो छूटेगा नहीं, कांस्टेंट है जरूर लिख देना होता है, प्लस सी। ठीक, तो देखिए ये integration हो गया इसका, क्या आ जाएगा 3x minus 4 पीछे हो जाएगा, कॉस का साइन आ जाएगा, और ये 2 आएगा वो डिवाइड में आ जाएगा, इसका कॉस का आ जाएगा साइन, और वो 4 जो है ना वो डिवाइड में आ जाएगा। तो ये इसका integration ये हो गया, कोई दिक्कत नहीं, और सी जरूर लिख देना। Thanks for watching, all is well, please video को लाइक कर दीजिएगा और हाँ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। integration की ऐसी फर्दर वीडियोस भी आती रहेंगी इस चैनल पे। Take care, good bye.